Hello friends, welcome to Root powered by crazy GK trick. तो फ्रेंड्स देखिए, आज के इस सेशन में मैं आप सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर आया हूं। आज के इस सेशन में देखिए इंडियन polity के एक स्पेशल टॉपिक पर हम डिस्कस करेंगे जिसका नाम है seventh schedule of Indian constitution. जैसा कि आप सभी जानते हैं कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में टोटल ट्वेल्थ शेड्यूल है, टोटल बारह अनुसूची हमें देखने को मिलती है। उसमें से हम सिंगल एक अनुसूची को यहां पर डिस्कस करेंगे जिसका नाम है सेवेंथ शेड्यूल, और जानेंगे कि यहां से कैसे क्वेश्चन हमको एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं। देखिए, दो पार्ट में डिवाइड करके हम इस सेशन को पढ़ने वाले हैं। आज के इस वीडियो में केवल हम थ्योरी सेक्शन को कवर करेंगे और नेक्स्ट वीडियो जो इस सेशन का आएगा उसमें हम एमसीक्यूज क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे कि कैसे क्वेश्चन इस टॉपिक से आ सकते हैं। और देखिए, थ्योरी को अगर आपने ध्यान से सुना तो आपका कोई भी क्वेश्चन यहां से गलत नहीं होगा, ये मेरी गारंटी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं। देखिए, सेवेंथ शेड्यूल की अगर हम बात करते हैं तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन देखिए जब लागू हुआ था नाइनटीन फिफ्टी में तो वहां पर केवल एट शेड्यूल देखने को मिलते हैं। अब इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में टोटल शेड्यूल हो गए हैं ट्वेल्व। अब आपको यह तो समझ में आ गया कि सेवेंथ शेड्यूल मूल संविधान में भी था। इस शेड्यूल में तीन लिस्ट का जिक्र किया गया है। किसका? तीन लिस्ट का। एक है state list, एक है यूनियन लिस्ट और तीसरी है कंकरेंट लिस्ट। आइए देख लेते हैं कि तीनों लिस्ट एक्चुअल में है क्या। तो देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं संघ सूची की, जिसे यूनियन लिस्ट के नाम से जाना जाता है। संघ सूची में देखिए कुछ सब्जेक्ट दिए गए हैं। अब जो जो विषय संघ सूची में दिए गए हैं सातवीं अनुसूची में, उन सभी विषय पर या उन सभी सब्जेक्ट पर नियम बनाने का या कानून बनाने का जो अधिकार है वो इंडियन पार्लियामेंट को दिया गया है। इसीलिए उसका नाम यूनियन लिस्ट है। आप नाम से ही समझ सकते हैं। तो संघ सूची के जितने भी विषय हैं उस पर कानून बनाने का अधिकार सेंट्रल गवर्नमेंट को है, या फिर यूं कहा जाए कि संसद को है। जितने भी विषय हमको संघ सूची में देखने को मिलेंगे, हम आगे बात करेंगे कि इंपॉर्टेंट कौन-कौन से विषय जो कि संघ सूची में। तो पहली चीज तो आपको यह समझ में आ गई कि सेवेंथ शेड्यूल में तीन लिस्ट का जिक्र किया गया है। सबसे पहली संघ सूची यूनियन लिस्ट, जिस पर कानून बनाने का अधिकार इंडियन पार्लियामेंट को है। सेकेंड लिस्ट आती है जिसे कहा जाता है state list, मतलब राज्य सूची। राज्य सूची में जितने भी सब्जेक्ट इंक्लूड किए गए हैं, जितने भी विषय दिए गए हैं, उन सभी पर नियम या कानून बनाने की शक्ति राज्य के विधानमंडल को दी गई है। किसको दी गई है? राज्य के विधानमंडल को। तो ये एक और इंपॉर्टेंट चीज हो जाए, हो जाती है जो कि आपको याद रखना है। राज्य के विधानमंडल को राज्य सूची पर नियम या कानून बनाने का पावर दिया गया है। तीसरी लिस्ट जो हमको देखने को मिलती है उसे कहा जाता है कंकरेंट लिस्ट, या यूं कहा जाए कि समवर्ती सूची।
अब देखिए, समवर्ती सूची के जो विषय हैं उस पर कानून बनाने का अधिकार दोनों को दिया गया है, पार्लियामेंट को भी और राज्य में विधानमंडल को भी। दोनों ही समवर्ती सूची के विषय पर कानून बना सकते हैं। अब देखिए, अगर हम लिस्ट की बात करते हैं तो संघ सूची जब मूल संविधान लागू किया गया था तो संघ सूची में 97 विषय थे। मतलब ऐसे 97 विषय थे जिन पर यूनियन मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट या संसद कानून बना सकती। लेकिन वर्तमान में ये बढ़कर हो गए हैं ऑलमोस्ट 100। अब संघ सूची या यूनियन लिस्ट में 100 विषय हैं जिस पर केंद्र सरकार या संसद कानून बना सकती है। राज्य सूची की बात करते हैं, स्टेट लिस्ट की बात करते हैं, तो स्टेट लिस्ट जब मूल संविधान लागू किया गया था तब इसमें सब्जेक्ट की संख्या थी 66, छाछठ विषय थे जो कि राज्य सूची में इंक्लूड थे। लेकिन वर्तमान में इस सूची में केवल 61 विषय देखने को मिलते हैं। पांच विषय को 42 अमेंडमेंट एक्ट किया गया था 1976 में और राज्य सूची से हटाकर उसको समवर्ती सूची में शामिल किया गया था। तो पांच विषय, आगे बात करेंगे कौन-कौन से पांच विषय समवर्ती सूची में चले गए, तो राज्य सूची में 66 से कितने बचे, 61, जिस पर राज्य की सरकार या राज्य का विधानमंडल कानून बना सकता है। फिर आती है कंकरेंट लिस्ट। कंकरेंट लिस्ट की बात करते हैं तो देखिए आपको यह तो समझ में आ गया कानून बनाने का अधिकार दोनों को है, संसद को भी और विधानमंडल को भी। लेकिन याद रखिएगा, अगर दोनों के बीच, अगर दोनों कानून बनाते हैं समवर्ती सूची के विषय पर और डिस्प्यूट होता है, विवाद की स्थिति बनती है, तो सेंट्रल का कानून मान्य होगा। यहां पर आपको यह बहुत ही इंपॉर्टेंटली याद रखना पड़ेगा। अगर विवाद की स्थिति बनती है तो सेंट्रल का कानून लागू होगा। किस पर? कंकरेंट लिस्ट के विषय पर। इजी है, याद रह जाएगा। अब देखिए, जब मूल संविधान था हमारा, उसमें कंकरेंट लिस्ट में केवल 47 विषय को शामिल किया गया था। कितने? 47। अब आपको यहां पर समझ में आ रहा है कि राज्य सूची से पांच विषय 42 अमेंडमेंट के द्वारा किधर चले गए? समवर्ती सूची में। तो अब समवर्ती सूची या कंकरेंट लिस्ट में टोटल कितने विषय हैं? 52। तो मैंने आपको दोनों सिनेरियो समझा दिए, याद रखिएगा। सबसे पहली चीज कि मूल संविधान में किस सूची में कितने विषय थे और वर्तमान में कितने। क्लियर, समझ में आया? अब देखिए यहां पर आपको यह तो समझ में आ गया कि संघ सूची या यूनियन लिस्ट के विषय पर संसद कानून बनाती है, राज्य सूची के विषय पर विधानमंडल कानून बनाता है राज्य का, और समवर्ती सूची के विषय पर दोनों कानून बना सकते हैं। लेकिन अगर विवाद होता है तो संसद का कानून मान्य होगा। अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आना चाहिए कि सर क्या राज्य सूची के विषय पर सेंट्रल कानून नहीं बना सकता क्या? ये आपके दिमाग में एक क्वेश्चन आना चाहिए कि क्या राज्य सूची के विषय पर संसद कानून बना सकती है?
तो बिल्कुल बना सकती है। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसे भी प्रावधान दिए गए हैं जब राज्य सूची के विषय पर संसद कानून बना सकती है। अब देखिए कितने तरीके हैं ऐसे, तो तीन तरीके। अगर देश में नेशनल इमरजेंसी लागू हो, आर्टिकल आप सभी को पता होगा, आर्टिकल 352। अगर देश में नेशनल इमरजेंसी लागू हो तो राज्य सूची के विषय पर नियम बनाने का अधिकार संसद को मिलता है। इसके अलावा अगर आर्टिकल 356 के तहत किसी राज्य में प्रेसिडेंट रूल लागू हो तो उस केस में भी, राष्ट्रपति शासन के केस में भी राज्य सूची पर पार्लियामेंट कानून बना सकती है। तीसरी कंडीशन, राज्यसभा अगर किसी मुद्दे पर प्रस्ताव पारित कर देती है, देखिए ये आर्टिकल भी याद रखिएगा, आर्टिकल 249, संविधान के आर्टिकल 249 में यह प्रावधान भी किया गया है कि अगर राज्य सूची का कोई सब्जेक्ट राष्ट्रीय महत्व का है, नेशनल इंपॉर्टेंस का है, तो ऐसी कंडीशन में राज्यसभा अगर अपने हाउस में टू अपॉन थ्री मतलब स्पेशल मेजोरिटी से बिल पास करवा देती है किसी भी राज्य सूची के विषय पे कानून का अधिकार लेने के लिए, तो पास तो राज्यसभा में करवाना पड़ेगा टू अपॉन थ्री मेजोरिटी से, लेकिन यहां पर पास कराने के बाद संसद को राज्य सूची के उस विषय पे कानून बनाने का अधिकार मिल जाएगा। लेकिन क्या असीमित समय के लिए मिलेगा क्या? नहीं, केवल एक वर्ष के लिए। कितने वर्ष के लिए? एक वर्ष। वो हर वो सब्जेक्ट जो कि राज्य सूची में था और जिसको बदलने के लिए राज्यसभा में बिल लाया गया, अगर two upon three special majority से वो पास हो जाता है राज्यसभा में, तो संसद को राज्य सूची के सब्जेक्ट पर कानून बनाने का अधिकार मिल जाता है एक वर्ष के लिए। अगर उसके बाद कंटिन्यू करना है तो हर एक एक वर्ष में राज्यसभा में two upon three special majority से उस बिल को बार बार लाना पड़ेगा और उस सब्जेक्ट में चेंज करने का प्रस्ताव बार बार पास करना पड़ेगा हर एक साल में, क्योंकि अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशन आर्टिकल 249 केवल एक साल के लिए ही राज्य सूची के विषय पर सेंट्रल कानून बना सकते। बढ़ाना है तो हर बार एक एक साल में बिल लाओ और वो प्रस्ताव को फिर आप अनलिमिटेड तक कंटिन्यू करो, अनलिमिटेड समय तक। यह प्रावधान देखने को मिल सकता है। I hope समझ में आएगा। अब अगर आपको तीनों लिस्ट समझ में आ गई तो इनके विषय भी कभी-कभी पूछ लिए जाते हैं। आइए एक एक करके जान लेते हैं इंपॉर्टेंट कौन-कौन से सब्जेक्ट किस लिस्ट में शामिल है। तो देखिए सबसे पहली लिस्ट आती है हमारी जिसका नाम है संघ सूची, मतलब यूनियन लिस्ट। देखिए आपको देख के समझ में आ जाएगा कि ये मामले सेंट्रल के हाथ में ही होंगे। जैसे विदेशी मामले, किसी और देश के साथ कोई भी मामला है, व्यापार का मामला है, कोई ट्रीटी है, संधि है, तो ये क्या है? ये संघ सूची का विषय, सेंट्रल गवर्नमेंट हैंडल करेगी। किसी भी देश के साथ युद्ध की स्थिति सेंट्रल गवर्नमेंट हैंडल करने वाली है। अंतर्राष्ट्रीय संधि, इंटरनेशनल ट्रीटी, अभी हमने बात की, तो कौन कंट्रोल करेगा? यूनियन, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट, संसद। विदेशी ऋण, विदेश से अगर हमने कोई लोन वगैरह लिया है। बैंकिंग सेक्टर, संघ सूची का विषय, वायु, जल और रेल परिवहन, जनगणना जो पॉपुलेशन की काउंटिंग की जाती है, जनगणना और अंतर्राज्यीय नदियाँ, वो नदियाँ जो कि एक स्टेट से निकलकर दूसरे स्टेट तक बहती, तो अगर वो विवादित होता है तो फिर वो संघ सूची के अंदर चला जाता है। क्लियर? यहाँ पर मैंने आपको मोटे तौर पर संघ सूची के विषय तो बता दिए, लेकिन इसमें दो इंपॉर्टेंट है जिसको मैंने अलग से मेंशन किया है, उनको देख लो। एक नेशनल सिक्योरिटी, सुरक्षा, और स्टॉक मार्केट मतलब शेयर मार्केट, ये दोनों भी संघ सूची का विषय। तो नॉर्मली देखिए आपको जो यूनियन लिस्ट से सब्जेक्ट से क्वेश्चन आएँगे वो यहीं से आने वाले। इसके अलावा मैं आपको कुछ और भी बता देता हूँ ताकि अगर बाय डिफॉल्ट कभी क्वेश्चन आ जाता है, बाय चांस कभी एग्जाम में अदर क्वेश्चन पूछ लेता है, तो एक बार उसको भी हम यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। देखिए इसके अलावा नौसेना, वायुसेना और थल सेना, ये तीनों आप जानते हैं, ये तो सुन के ही आपको समझ में आ जाएगा कि यूनियन लिस्ट का विषय होगा। सही है। संघ के अन्य सशस्त्र बल, जितने भी पैरामिलिट्री फोर्स वगैरह हैं, सशस्त्र बल हैं, वो सब यूनियन लिस्ट में आते हैं। न्यूक्लियर एनर्जी यूनियन लिस्ट में आता है, सारे विदेशी कार्य यूनियन लिस्ट में आते हैं। इसके अलावा नागरिकता, सिटीजनशिप, देशीकरण, पासपोर्ट और वीजा, ये यूनियन लिस्ट का विषय। संचार साधन, कम्युनिकेशन के जो साधन है, यूनियन लिस्ट का विषय। इसके अलावा विदेशी ऋण, अभी हमने वहाँ पर भी बात की थी, और बीमा, इंश्योरेंस यूनियन लिस्ट का विषय है। और भारतीय रिजर्व बैंक, ठीक है, भारतीय reserve bank, reserve bank of India, ये यूनियन लिस्ट का विषय है। तो यूनियन लिस्ट के ये विषय याद रखिएगा। इसके बाद आती है हमारे पास state लिस्ट। कौन सी है? State list. State list में जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है वो पूछा जाता है एग्रीकल्चर से, इसको याद रखिएगा। एग्रीकल्चर किस सूची का विषय है? तो according to Indian constitution seventh schedule में कृषि को राज्य सूची में जगह दी गई, राज्य कानून बना सकता है किस पर? एग्रीकल्चर पर। इसके अलावा राज्य की पुलिस प्रशासन राज्य सूची का विषय, जेल, न्याय, सिंचाई राज्य सूची का विषय, पंचायती राज वेरी इंपॉर्टेंट, ये तो स्पेशली याद रखिए, राज्य सूची का विषय। इसके अलावा भू राजस्व, लोक स्वास्थ्य राज्य सूची का विषय। ओके, पब्लिक जो स्वास्थ्य हेल्थ है, लोक सूची, सॉरी राज्य सूची का विषय, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट। कुछ और बता देता हूँ यहाँ पर भी, लोक व्यवस्था और लोक स्वास्थ्य में आपको बता ही चुका हूँ। मादक लिकर मतलब शराब राज्य सूची का विषय। पशुधन का परिरक्षण और संरक्षण मतलब जो पशुधन है, जो पशु हैं, उनका संरक्षण किया जाना, यह राज्य सूची का विषय। कौन कानून बनाएगा? स्टेट कानून बनाएगी। तो यह हो जाती है दूसरी सूची। इसके बाद हमारे पास आती है तीसरी लिस्ट, जिसे कहा जाता है कंकरेंट लिस्ट, इंपॉर्टेंट है। अब इसके जो विषय हैं दो इंपॉर्टेंट, सबसे पहले एजुकेशन को याद रखिए, सबसे ज्यादा क्वेश्चन हमको एजुकेशन से ही पूछा है। किस सूची का विषय? यूनियन लिस्ट का।
मजदूर संघ या मजदूर संगठन किसका विषय? कंकरेंट लिस्ट। सॉरी, यहां पर अगर मैंने कुछ और बोला हो, कंकरेंट लिस्ट, और यह भी मजदूर संगठन भी कंकरेंट लिस्ट का विषय है। इसके अलावा जनसंख्या नियंत्रण, ठीक है, देखिए जनसंख्या वो संघ सूची का विषय था, जनसंख्या नियंत्रण ये किसका विषय है? ये है समवर्ती सूची का विषय। राष्ट्रीय जलमार्ग समवर्ती सूची या कंकरेंट लिस्ट का विषय, और जंगल फॉरेस्ट कंकरेंट लिस्ट का विषय। क्लियर? पांच विषय ऐसे हैं। देखिए पहले तो 47 थे जब संविधान लागू हुआ था देश में, कंकरेंट लिस्ट में पांच बड़े 42 अमेंडमेंट के द्वारा, किसके द्वारा? 42 अमेंडमेंट है ना, कब हुआ था? 1976 में। इसके द्वारा पांच चीजों को राज्य सूची से निकालकर समवर्ती सूची या कंकरेंट लिस्ट में शामिल किया गया था। ये थे शिक्षा, वन, जंगली जानवर तथा पक्षियों की रक्षा और नाप तोल। ये ऐसे जंगल, जंगल भी यहां पर ले सकते हैं, शिक्षा, वन, जंगली जानवर, जंगल, पक्षियों की रक्षा और नाप तोल, ये समवर्ती सूची के विषय हैं वर्तमान में। 42 अमेंडमेंट के द्वारा 1976 में इसमें शामिल किए गए थे। इसके अलावा जनसंख्या नियंत्रण अभी हम बात कर चुके हैं, और परिवार नियोजन समवर्ती सूची का विषय। व्यापारिक संघ है ना, औद्योगिक और श्रम विवाद कुछ भी होते हैं तो वो भी कंकरेंट लिस्ट का विषय। विद्युत, एनर्जी, समाचार पत्र, पुस्तकें और मुद्रणालय, ये समवर्ती सूची मतलब कंकरेंट लिस्ट के विषय हैं। क्लियर? तो यहां पर जो जो पूछे जा सकते थे लिस्ट के अंदर के सब्जेक्ट, वो सब मैंने आपको बताए। इससे बाहर तो कुछ पूछा जा ही नहीं सकता। क्लियर? जो भी इंपॉर्टेंट हैं और हो सकते हैं वो सब मैंने यहां पर आपको बता दिए। एक बार रिवाइज करवा देता हूं जो जो इंपॉर्टेंट है केवल वो। देखिए संघ सूची में विदेश मामले, युद्ध, अंतर्राष्ट्रीय संधि, विदेशी ऋण, बैंकिंग, वायु, जल और रेल परिवहन, जनगणना और अंतर्राज्यीय नदियां। क्लियर? इसके बाद देखिए राज्य सूची में एग्रीकल्चर इंपॉर्टेंट है, यहां पर आपको याद है शेयर मार्केट और सुरक्षा भी आ गया, नेशनल जो सिक्योरिटी वो भी आ गया। राज्य सूची में एग्रीकल्चर, इसके अलावा पुलिस, जेल, न्याय, सिंचाई, पंचायती राज, भू राजस्व और लोक स्वास्थ्य, ये किस सूची में आते हैं? राज्य सूची में। थर्ड आती है हमारे जिसका नाम है समवर्ती सूची। कौन सी है? कंकरेंट लिस्ट। शिक्षा सबसे पहली प्रायोरिटी पे यही क्वेश्चन होता है, याद रखिएगा। इसके अलावा मजदूर संगठन, जनसंख्या नियंत्रण, राष्ट्रीय जलमार्ग और जंगल मतलब वन, ये कंकरेंट लिस्ट के विषय हैं। ओके, तो सेवेंथ शेड्यूल में मैंने आपको तीनों लिस्ट समझा दी है क्या होती है।
अब इसके अंदर के जो सब्जेक्ट है वो भी मैंने आपको बता दिए। एक अवशिष्ट विषय भी होते हैं, ऐसे विषय जो तीनों लिस्ट में शामिल नहीं है तो फिर वो अवशिष्ट विषय, उनको याद रखिएगा। उस पर नियम बनाने का अधिकार भी पार्लियामेंट को। लाइक अगर एग्जांपल ले तो इंटरनेट, इंटरनेट जब संविधान लागू हुआ तो तीनों लिस्ट में नहीं था क्योंकि उस वक्त तो था ही नहीं, है ना। अब इंटरनेट की जो आम आदमी के जीवन में बहुत ज्यादा मान्यता हो गई है, बहुत ज्यादा जरूरत हो गई है, तो अब उसको अवशिष्ट शक्ति आए ना, तीनों लिस्ट में नहीं है तो, तो उस पर कानून बनाने का अधिकार भी किसको है? इंडियन पार्लियामेंट को। याद रखिएगा, सेवेंथ शेड्यूल I hope आपको समझ में आओगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है और एक एक फैक्ट जो एग्जाम में पूछा जा सकता है वो सभी मैंने आपको यहां पर बता दी। नेक्स्ट वीडियो में इसी की सीरीज को कंटिन्यू करेंगे और इसके एमसीक्यूज क्वेश्चन पर डिस्कस करेंगे। तब तक अपना ख्याल रखिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, हमारे साथ बने रहिए। जय हिंद।